नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Success Plus Academy के प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं सुमित चौधरी और हम पढ़ रहे थे Modern History of India यानी आधुनिक भारत का इतिहास। आधुनिक भारत के इतिहास में अभी जो टॉपिक हम डिस्कस कर रहे हैं वो है Sikh Empire का इतिहास। और Sikh Empire के इतिहास में अभी तक हम जो चीज़ें डिस्कस कर चुके हैं वो है rise and decline of Sikh empire and उनका जो रिलेशन थे Sikh Empire के British ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ रिलेशंस थे, उनको हमने डिस्कस किया पहले वीडियो में। उसके बाद हमने first Anglo Sikh war discuss किया जो कि 1845 से 46 के बीच में लड़ा गया, और उसके बाद 1848 से लेके 49 के बीच में दो साल ये second anglo sikh war लड़ा गया। ठीक है, तो इसके बारे में हम डिटेल में अभी चर्चा करेंगे। और अभी तक अगर आपने पहले के वीडियोस नहीं देखे हैं तो मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि Sikh Empire को आप शुरू से पढ़िए। महाराजा रणजीत सिंह ने किस तरीके से Sikh Empire की नींव रखी, उसको किस तरीके से सिख पावर को उन्होंने एकजुट किया और उसके बाद एक छोटा सा छोटी सी वो एक मिसल के लीडर हुआ करते थे, उससे वो उभर के आए और एक बड़े पावरफुल और सक्षम लीडर के रूप में उनकी भूमिका रही ये जो Sikh Empire है इसमें। ठीक है, तो इस वीडियो को आप पूरा देखेंगे तो आपको Second Anglo Sikh War के बारे में काफ़ी डिटेल में जानकारी मिल जाएगी। ये है Sikh Empire उस समय का, और ये महाराजा रणजीत सिंह के समय का Sikh Empire है जो उनके समय अपने पीक पे था और उनकी डेथ के बाद ये एम्पायर जो है इसका डिक्लाइन होना शुरू हो गया। अब आप सभी को पहला Anglo Sikh War याद होगा, उसके रीजंस पता होंगे कि अंग्रेज़ों और सिखों के बीच में महाराजा रणजीत सिंह के बीच समय एक संधि साइन हुई थी और सतलज नदी को एक बाउंड्री मान लिया गया था कि सतलज नदी के ईस्ट का जो इलाका है वो ईस्ट इंडिया कंपनी का और वेस्ट का जो इलाका है वो Sikh Empire का, महाराजा रणजीत सिंह जी का। और सिख के कुछ लोग, कुछ मिलिट्री के लोग इसके ईस्ट में आ गए थे, ऐसा उनका आरोप है, British ईस्ट इंडिया कंपनी का आरोप है, और इस वजह से ये पहला वॉर हुआ। उस वॉर का रिजल्ट क्या रहा आप सभी को ध्यान होगा कि दो ट्रीटी साइन हुई थी, एक थी ट्रीटी ऑफ लाहौर और एक थी treaty of Bhairowal. Treaty of Lahore में क्या हुआ था, ब्रिटिशर्स को, ब्रिटिशर्स ने जब अंग्रेजों सिखों को हरा दिया, और आपको याद होगा ये चीज़ भी कि लाल सिंह और तेजा सिंह नाम के दो व्यक्ति थे जो गद्दार निकले, जिन्होंने सिखों को धोखा दिया और उन्होंने अंग्रेज़ों का साथ दिया। इसकी वजह से सिख जो हैं वो इस पहले Anglo Sikh War में हार गए थे। उसके बाद इनके सामने दो ट्रीटी साइन की गई। पहले तो ट्रीटी ऑफ लाहौर साइन की गई और उसमें इनको मजबूर किया गया, इनको क्या है, इनसे सारी ताकत छीन ली गई, जो इलाका था इनका कुछ टेरिटरी को जीत लिया और साथ ही साथ एक करोड़ रुपए सिखों को चुकाना पड़ा वॉर इंडेमिटी के नाम पे, जिसकी वजह से उनको अपने दो इलाकों को बेचना पड़ा, जम्मू और जो कश्मीर वाला जो इलाका है ये गुलाब सिंह को बेचा। तो इस वजह से सिख जो हैं वो बहुत ज़्यादा नाराज़ थे ब्रिटिशर्स के खिलाफ कि उन्होंने उनका बहुत ज़्यादा अपमान किया है। बाद में क्या होता है, इन्होंने रिवोल्ट कर दिया और उसके बाद ट्रीटी ऑफ भैरोवाल साइन हुई, और ट्रीटी ऑफ भैरोवाल जब साइन हुई तो ये और भी ज़्यादा ह्यूमिलिएटिंग थी। वो कैसे थी? पहले दलीप सिंह को, जो कि उस समय जो रानी थी, रानी जिंदाल, इसके बेटे थे दलीप सिंह, उनको राजा माना गया और रानी जिंदाल को उनका रिजेंट माना गया ट्रीटी ऑफ लाहौर में। लेकिन भैरववाल में रानी जिंदाल को भी यहाँ से हटा दिया इन्होंने और उनको रिजेंट मानने से मना कर दिया। और उसके बाद इनके साथ बहुत ही बदसलूकी की, रानी जिंदाल के साथ बहुत ज़्यादा बदसलूकी की और इनको एज ए पेंशनर भेज दिया गया। लाहौर से भी इनको निकाल दिया गया और ये कहा गया कि ये जो हैं कॉन्स्पिरेसी कर रही हैं, ये British एम्पायर के खिलाफ कॉन्स्पिरेसी कर रही है, इसलिए इनको पेंशन दे के यहाँ से भगा दिया, ऐसा कह दिया। और बहुत ज़्यादा डिसरिस्पेक्ट की। इनकी रानी थी, महाराजा रणजीत सिंह जी की वाइफ थी, तो सिखों को ये बात नागवार थी, तो इसलिए सिख एक तो इस वजह से नाराज़ थे। मैं आपको भूमिका बता रहा हूँ कि दूसरा Anglo Sikh war क्यों हुआ, उसके पीछे के रीज़न क्या थे। तो ये इसका बैकग्राउंड है कि पहला Anglo Sikh war जो हुआ वो सिखों के लिए बहुत ही ह्यूमिलिएटिंग था। उसके बाद जो ट्रीटीज़ हुई वो ठीक है। अब क्या है, <clears throat> अब यहाँ पे मैप आप देखेंगे ना, तो ये जो इलाका है, ये जो इलाका है जम्मू और कश्मीर वाला, श्रीनगर वाला इलाका, ये वाला इलाका गुलाब सिंह को बेच दिया था सिखों ने, क्योंकि उनको पिचहत्तर लाख रुपए कम पड़ रहे थे और पिचहत्तर लाख कम रुपए ब्रिटिशर्स को दिए, पच्चीस लाख अपनी तरफ से मिला के दिए, एक करोड़ उनको रुपए देने थे, ठीक है। ये चीज़ हुई। साथ ही साथ ये सतलज और ब्यास नदी के बीच का जो इलाका है, जालंधर वाला इलाका जो है, ये भी ब्रिटिशर्स ने सिखों से ले लिया और इस लड़ाई के बाद पहला जो Anglo Sikh war हुआ वहाँ पे, ठीक है। तो इसके बाद जो सिख पावर है वो कमज़ोर हो गई और साथ ही साथ सिखों को इस बात पे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा था, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, यहाँ पे ये जो क्या करते हैं, जब यहाँ से ब्रिटिशर्स पहला वॉर जीत जाते हैं तो लॉरेंस, हेनरी लॉरेंस नाम के एक व्यक्ति को यहाँ पे British रेजिडेंट बना के जाते हैं, रेजिडेंट बनाते हैं और वो यहाँ पे इनकी राजनीति में काफ़ी दखल अंदाजी करता है। अब क्या है, समय बदलता है और यहाँ पे एक नया व्यक्ति आता है जिसका नाम है सर फ्रेडरिक क्यूरी। ये यहाँ पे British रेजिडेंट होता है और ये व्यक्ति भी हस्तक्षेप करता है चीज़ों में, यहाँ की राजनीति में, और ये कहता है मूलराज को, मूलराज एक व्यक्ति है जो उस समय गवर्नर था मुल्तान का, ठीक है। मुल्तान इस समय Sikh Empire का हिस्सा था ऑब्वियसली। तो मुल्तान को, मूलराज को बोलता है कि तुम जो टैक्स है, ये एनुअल रेवेन्यू है, इसको बढ़ाओ, टैक्स को बढ़ाओ। और मूलराज इस चीज़ के लिए मना कर देता है, कहता है कि मैं इससे ज़्यादा टैक्स आपको नहीं दे सकता। और इस वजह से फ्रेडरिक क्यूरी जो है वो इस चीज़ को ईगो पे ले लेता है और वो कहता है कि अगर तुम नहीं बढ़ाओगे तो मैं तुमको यहाँ से निष्कासित कर दूंगा और यहाँ पे नया गवर्नर बिठा दूंगा, और वो ऐसा कर भी देता है। ये चीज़ है। ये सोचिए कि एक रेजिडेंट की इतनी पावर थी यहाँ पे, यानी कि ये जो सिख हैं यहाँ पे सिर्फ रूल कर रहे थे नाम मात्र के, मेन पावर जो थी वो अभी ईस्ट इंडिया कंपनी के पास ही थी।
तो फेडरिक क्यूरी ने क्या किया, मूलराज को तो यहाँ से हटा दिया और एक नया व्यक्ति जिसका नाम था सरदार कहन सिंह, कहन सिंह को क्या कर दिया, यहाँ पे गवर्नर नियुक्त कर दिया। साथ ही साथ कुछ British एजेंट्स को और कुछ आर्मी की टुकड़ी को यहाँ पे साथ में अपॉइंट कर दिया कि भाई सरदार कहन सिंह को तुम अब गवर्नर मानोगे और इसी की, इसका प्रोटेक्शन करोगे। किससे? मूलराज से। तो पैट्रिक वेंस एग्न्यू एक नाम का एक British एजेंट है और इसके साथ एक और एजेंट होता है British, इनको साथ में छोड़ देता है। कौन? Frederick Curie. लेकिन इस बात से मूलराज जो है वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और मूलराज रिवॉल्ट कर देता है और ये जो British ऑफिसर है इसकी हत्या कर देता है, साथ ही साथ इसके साथ में एक और ऑफिसर है उसकी भी हत्या कर देता है। ठीक है, तो इसकी वजह से क्या होता है, यहाँ से सरदार खान कहन सिंह को यहाँ से क्या है, भागना पड़ता है। और ये बात जब ब्रिटिशर्स को पता चलता है तो वो क्या होते हैं, फिर गुस्सा होते हैं। और गुस्सा होने के बाद शेर सिंह नाम का एक व्यक्ति है जो पहले एंग्लो Anglo Sikh war में भी हमने देखा कि शेर सिंह जो है इसको ये लीडरशिप देते हैं और ये इनका पपेट होता है ब्रिटिशर्स का। ठीक है, तो शेर सिंह को भेजते हैं कि जाओ तुम इस रिवोल्ट को सप्रेस करके आओ। लेकिन शेर सिंह जो है वो भी अभी तक ब्रिटिशर्स को जान चुका था, वो भी जान चुका था कि ये किस तरीके से इनको एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। तो ये जाके इस रिवोल्ट को सप्रेस करने की बजाय मूलराज का ही साथ देना शुरू कर देता है और ये दोनों एक साइड हो जाते हैं, इसको ज्वाइन कर लेता है और ये क्या करते हैं, बड़े लेवल के ऊपर इस रिवोल्ट को शुरू कर देते हैं। ये बात पहुंच जाती है British प्रेसिडेंसी में और उस समय गवर्नर जनरल कौन होता है, लॉर्ड डलहौजी। ये British, ये क्या होता है, ये और बड़ी इनके लिए, सिखों के लिए बैड लक होता है, क्योंकि लॉर्ड डलहौजी जिसने अठारह उन्नीस सौ अड़तालीस से लेकर छप्पन के बीच में क्या किया था, भारत में गवर्नर जनरल रहा था और ये वो समय था जब इसने खूब एक्सप्लॉइट किया लोगों को, बहुत ज़्यादा इसने एक्सपांशन की पॉलिसी को अपनाया। इसकी डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स जो है आने वाले वीडियो में हम पढ़ेंगे ही कि किस तरीके से जब किसी राजा की संतान नहीं होती थी, लड़का नहीं होता था, उस राज्य को इसने हथिया लिया। इसका मेन उद्देश्य यही था भारत में कि ये अपने British एम्पायर को एक्सपांड करेगा। इसने सोच लिया था कि इसको कोई पपेट रूलर नहीं चाहिए, ये अपनी जो रूलिंग स्टेट्स है उसको बाउंड्रीज को बढ़ाएगा। इसको कोई मतलब नहीं था कि कोई यहाँ पे राजा कौन है क्या है, इसका मकसद यही था कि यहाँ पे आके एक्सपेंशनिस्ट जो पॉलिसी है उसको फॉलो करे। ठीक है, तो इसने क्या कहा कि अब यहाँ से ये जो सिख हैं, ये रूल है इनका, चाहे वो पपेट रूलर ही क्यों ना हो, इनको हटा देते हैं और इसको British India में शामिल कर लेते हैं। तो इसी ने क्या किया, तुरंत अपनी सेना को भेज दिया सिखों से लड़ाई लड़ने के लिए। तो ये इसका बैकग्राउंड है, समझ गए होंगे आप कि किस तरीके से दूसरा Anglo Sikh war, इसके पीछे की भूमिका क्या रही। अब क्या है कोर्स ऑफ वॉर। तीन बैटल लड़े गए स्पेशली इस वॉर में, तीन लड़ाइयाँ लड़ी गई। पहला था बैटल ऑफ रामनगर, दूसरा था बैटल ऑफ चिलवाहा, चिलनवाहा जनवरी अठारह सौ उनचास में, और फिर लड़ा गया बैटल ऑफ गुजरात। अब ये गुजरात जो है भारत वाला गुजरात नहीं है, गुजरात स्टेट नहीं है, ये एक छोटा सा टाउन है झेलम नदी के किनारे, आज के समय पाकिस्तान में है। तो ये जो गुजरात है यहाँ पे फरवरी अठारह सौ उनचास को जब तीसरा युद्ध लड़ा गया, तीसरा बैटल लड़ा गया, तो यहाँ पे सिख अंपायर आर्मी ने पूरी तरीके से सरेंडर कर दिया। रावलपिंडी में और अफगान एलाई जो इनके थे, जो भी ब्रिटिशर्स का साथ दे रहे थे, उन्होंने बैटल ऑफ गुजरात के बाद क्या कर दिया, सरेंडर कर दिया। यानी ब्रिटिशर्स की दूसरे एंग्लो सिख वॉर में बुरी तरीके से हार हुई। उनके पास पहले से ही ताकत नहीं थी। अब दूसरा एंग्लो सिख वॉर हुआ और यहाँ पे डलहौजी है, तो डलहौजी तो इनको पपेट लीडरशिप भी नहीं देगा, ठीक है। तो उसके बाद ये इंडिया में शामिल हो जाएंगे, ठीक है। अठारह सौ उनचास आते आते सिख आर्मी और पूरी शेर सिंह की लीडरशिप की जो आर्मी थी उस सभी ने इनके सामने क्या कर दिया, घुटने टेक दिए। अब क्या है, बात करें इसका रिवोल्ट क्या मिला, डलहौजी की जो पॉलिसीज़ थी, यहाँ से British की जो पार्लियामेंट है बड़ी खुश हो रही थी कि डलहौजी उनका एरिया को एक्सपांड कर रहा है, British एम्पायर जो है वो फैल रहा है। तो इसकी जो पहले, पहले तो ये अर्ल की इसको उपाधि मिली हुई थी, अब इसको मार्कस की उपाधि मिली। गवर्नर जनरल तो था ही, लेकिन एक और रैंक होती थी अर्ल और आगे होती थी मार्कस। ये सम्मान थे British पार्लियामेंट जो देती थी अपने सैनिकों को, अपने बड़े लीडर्स को, बड़े जो इनके सेन, सेना के अधिकारी हुआ करते थे उनको। तो अर्ल से मार्कस इसको बना दिया गया, ठीक है। उसके बाद पंजाब में जो गवर्नेंस है उसको किस तरह से वो करा गया, ठीक किया गया, रेगुलेट किया गया। यहाँ पे पहले तीन मेंबर का एक बोर्ड बनाया गया पंजाब में। इसमें लॉरेंस ब्रदर्स, जो कि हेनरी लॉरेंस जो पहले से यहाँ पे रहा था रेजिडेंट, और इसका छोटा भाई था जॉन लॉरेंस, ये दोनों भाइयों को और साथ में चार्ल्स मैसेल को, इन तीन लोगों को यहाँ पे बोर्ड बना दिया गया पंजाब को गवर्न करने के लिए, ठीक है। फिर अठारह सौ तिरपन आते आते इस बोर्ड को तो हटा दिया और उसके बाद चीफ कमिश्नर, जो कमिश्नरेट वाला जो इलाका होता है, कमिश्नरेट का जो तरीका होता है रूलिंग का, उस तरीके से यहाँ पे बना दिया गया। तो यहाँ चीफ कमिश्नर है वो पहला बना जॉन लॉरेंस, यही जॉन लॉरेंस जो पहले ये हेनरी लॉरेंस का छोटा भाई, तो ये पहला चीफ कमिश्नर था पंजाब का, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहाँ से जो इतना बड़ा सिख अंपायर था, जिसकी नींव बड़ी मेहनत से महाराजा रणजीत सिंह ने उस अंपायर को बनाया था, बहुत सारी लड़ाइयाँ लड़ लड़ के जीत जीत के उस इलाके को उन्होंने बनाया था, और ब्रिटिशर्स के साथ भी उसने रिलेशंस उन्होंने बना के रखे थे, लेकिन यहाँ पे उनके बाद के रूलर्स थे वो उसको बचा के नहीं रख पाए, ठीक है। सिग्निफिकेंस क्या है इस एंग्लो सिख वॉर्स की? देखो, ये एंग्लो सिख वॉर जब हुआ, ख़त्म हुए दोनों, उसके बाद सिखों ने ब्रिटिशर्स की जो पावर है उसकी, उनकी जो डोमिनेंस है उसको स्वीकार कर लिया और उन वो मान गए कि अब इनसे हम लड़ाई करके जीत नहीं सकते, ये एक सच है। और इसी की वजह से ये एक दूसरे को म्यूचुअल रिस्पेक्ट देने लग गए। न तो ब्रिटिशर्स ने कोई कैंपेन किया सिखों के खिलाफ, न सिखों ने कभी ब्रिटिशर्स के खिलाफ कोई कैंपेन किया। और ये चीज़ आपको आगे तक देखने को मिलती है कि जो रिवोल्ट ऑफ 1857 हुआ, जिसको सिपोय म्यूटिनी या फिर आप फर्स्ट इंडिपेंडेंस वॉर कुछ भी बोल दीजिए, ये जो है इसके समय भी सिख जो हैं ये ब्रिटिशर्स की साइड से लड़े। काफ़ी सारे सिख जो हैं वो इनकी साइड से लड़े और उन्नीस सौ सैंतालीस तक आगे चल के भी काफ़ी सारे कैंपेन इन्होंने इनके पक्ष में किए, लेकिन उन्नीस सौ सैंतालीस में जो भारत के लिए आज़ादी में योगदान रहा उसमें तो सिखों का भी काफ़ी योगदान रहा ऑब्वियसली। उनके भी यहाँ पे बहुत सारे वो चलाए गए आंदोलन हुए और बहुत सारे क्रांतिकारी यहाँ पे सिखों की तरफ से भी हुए। लेकिन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की बात अगर करें तो वहाँ पे Sikh Empire की तरफ से जो लीडर थे ज़्यादातर वो ब्रिटिशर्स की साइड से लड़े थे, ठीक है। ये था आपका Anglo Sikh relations, Anglo Sikh wars का एक कंप्लीट एनालिसिस। आई होप आपको सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। पहले आप इसके चार वीडियो बनाए हैं मैंने एंग्लो सिख के बारे में, अगर आप देखें तो एक तो मैंने बनाया है महाराजा रणजीत सिंह की बायोग्राफी, वो तो सेपरेट चीज़ हो गई। उसके अलावा एंग्लो जो सिख है, Sikh Empire है, उसका राइज एंड उसकी डिक्लाइन, उसके बाद फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर और उसके बाद सेकंड एंग्लो सिख वॉर। तो ये चार वीडियो हैं, अगर आप चारों देखेंगे तो आपको सारी चीज़ें कंफर्म पता हो जाएंगी, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, आने वाले वीडियोस को देखना हो तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much, have a good day, see you next class.